नंबर्स इस बार आने का अनुमान लगाया जा रहा है। अब देखिए, एक तो उनकी जो लोन ग्रोथ थी वो काफी मजबूत आती हुई दिखी थी, जो क्वार्टर टू प्रोविजनल अपडेट्स आए थे वो काफी मजबूत थे, लगभग पंद्रह परसेंट तक की लोन ग्रोथ का अनुमान है और इसी के चलते इनकी जो नेट इंटरेस्ट इनकम है उसमें शानदार बढ़त होती हुई दिखेगी। दूसरी बड़ी वजह जो सीडीएसएल में उन्होंने हिस्सा बिक्री की थी उसके चलते अन्य आय में इनकी बढ़ोतरी होती हुई दिखेगी और मुनाफा बढ़ता हुआ दिखेगा। डीएचएफएल वहां से लगभग डेढ़ सौ करोड़ की रिकवरी का अनुमान इस बार आता हुआ दिखा है और इन सबके चलते आप देखिए इनका मुनाफा बढ़ता हुआ दिखेगा। इसके साथ ही जो रिटेल लोन सेगमेंट है वहां पे काफी अच्छी बढ़त होती हुई दिखी और इसका फायदा HDFC Bank को मिलता हुआ दिखेगा। कुल मिला के जो नेट इंटरेस्ट इनकम है उसमें ग्यारह परसेंट तक की बढ़त है, मुनाफा इस बार करीब सोलह परसेंट तक बढ़ता हुआ दिखेगा। प्रोविजंस इस बार ग्यारह परसेंट बढ़ सकते हैं, हालांकि रिस्ट्रक्चरिंग और स्लिपेजेस हल्के से ऊपर हो सकते हैं इस तिमाही में, लेकिन जो प्रोविजंस हैं वो भी इस बार ग्यारह परसेंट बढ़ते हुए दिखेंगे। असेट क्वालिटी स्थिर रहेगी, one point five four percent आते हुए दिखेगी, वन पॉइंट फोर सेवन परसेंट से बढ़कर, और नेट एनपीए भी इस बार स्थिर रहेंगे करीब आधे परसेंट के आसपास। तो इन ऑल देखना होगा कि इस बार जो फ्रेश स्लिपेजेस हैं, प्रोविजंस और रिस्ट्रक्चरिंग के नंबर्स किस तरह से आते हैं, आने वाले समय में जो गाइडेंस है या कमेंट्री है लोन ग्रोथ पर वो किस तरह से रहती है, लेकिन इन ऑल जो नंबर्स आते हुए देखेंगे वो काफी मजबूत रह सकते हैं।